हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल digital DevBhoomi में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप उत्तराखंड के एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आवागमन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास ई पास होना आवश्यक है। epass kaise banaen? तो फ्रेंड्स, आपको ई पास बनाने के लिए कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से चुटकियों में ई पास के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें मैं स्टेप बाय स्टेप जानकारी दूंगा कि आप ई पास कैसे बना सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करना। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको smart city Dehradun dot U K dot G O V dot in की वेबसाइट को ओपन कर लेना है। तो फ्रेंड्स, जैसे ही मैंने इसे ओपन करा तो इस प्रकार का इंटरफेस सामने आ गया। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बहुत सारे टैब मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे फर्स्ट वाले टैब पर क्लिक कर देना है, प्रवासी और अन्य पंजीकरण वाले टैब पर। तो फ्रेंड्स, प्रवासी और अन्य पंजीकरण वाले टैब पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही क्लिक करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस सामने आ जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं लिखा है registration for travelling to from Uttarakhand, covid registration, government of Uttarakhand. कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं फ्रेंड्स यहाँ पे कि आप जब पंजीकरण करोगे ई पास के लिए तो उस समय आपको वैलिड मोबाइल नंबर इंटर करना है, क्योंकि इसमें एप्लीकेशन नंबर सेंड किया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, फ्रेंड्स जब आप ई पास के लिए अप्लाई करते हो तब आपसे पूछा जाता है सबसे पहले कि ट्रैवलिंग रिक्वायर्ड फॉर। जी हाँ फ्रेंड्स, यात्रा का प्रकार क्या रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप यात्रा का प्रकार सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं, कमिंग टू उत्तराखंड, उत्तराखंड आने के लिए। यदि फ्रेंड्स आप उत्तराखंड आना चाहते हैं तो इसके लिए ई पास बनाना है तो आप इस वाले टैब पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है उत्तराखंड टू अदर स्टेट, उत्तराखंड से अन्य राज्य जाने के लिए, या फिर InterDistrict उत्तराखंड, अंतर जनपदीय यात्रा करने के लिए। तो फ्रेंड्स, हमें बनाना है InterDistrict उत्तराखंड के लिए ई पास। तो इस वाले टैब पर आप क्लिक कर दीजिएगा। इस वाले टैब पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपसे पूछा जाएगा मोड ऑफ ट्रेवल, यात्रा का माध्यम क्या रहेगा, टू व्हीलर रहेगा, लाइट मोटर व्हीलर रहेगा, या फिर गुड्स व्हीलर्स रहेगा, या ट्रैक्टर रहेगा, कोई भी है इसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हैं जिसके थ्रू आप ट्रैवल कर रहे हो। उसके बाद यहाँ पर आप category of the traveller choose कर सकते हैं, यात्रा की श्रेणी। रजिस्ट्रेशन कैटेगरी चयन करें, यहाँ से आप चयन कर सकते हैं। ऑल गवर्नमेंट ऑफिसर, आप जिस कैटेगरी में आते हैं वो वाले आप चूज कर सकते हैं। बिजनेस ट्रैवल आमतौर पर होता है फैमिली वाला, फैमिली या पर्सनल रीजन्स, तो इस वाले टैब पर मैंने क्लिक कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन सब कैटेगरी, यदि आप इसे फिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज इसे आप छोड़ भी सकते हैं ब्लैंक। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं भर लेता हूँ फैमिली, रेवलेंट मीट या फिर मैरिज इत्यादि यहाँ पर दिए गए हैं, तो यहाँ से आप अपना चूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप जर्नी डेट भर सकते हैं, यात्रा कब से स्टार्ट कर रहे हैं वो वाली डेट यहाँ फिक्स कर लीजिए।
तो फ्रेंड्स उसके बाद आपसे पूछेगा कि आपके पास कोविड नाइन्टीन की नेगेटिव रिपोर्ट है या नहीं। यदि आपके पास है तो आप यस कह सकते हैं, अदरवाइज़ आप नो पर टिक कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, उसके बाद आपसे पूछेगा are you coming from out of India, क्या आप इंडिया से बाहर से आ रहे हैं? तो यहाँ पर यदि आप आ रहे हैं तो यस बोल सकते हैं, अदरवाइज़ आप नो पर टिक कर दें। उसके बाद आपसे पूछेगा present address in Uttarakhand, Uttarakhand में अभी आप वर्तमान टाइम में किस एड्रेस या किस पते पर हो उसकी बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर देनी है। तो फ्रेंड्स जैसे कि यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट नेम यानी ज़िला सबसे पहले आपको चूज कर लेना है। फ्रेंड्स जैसे कि मैं यहाँ पे अल्मोड़ा चूज कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे तहसील सेलेक्ट कर देना है। तहसील सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर विलेज सेलेक्ट कर दीजिएगा। विलेज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको पूरा एड्रेस डालना है जहाँ पर आप हैं, उसका पूरा एड्रेस यहाँ पर भर दीजिएगा। भरने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर ट्रैवलिंग टू यानी यात्रा गंतव्य स्थान, कहाँ कौन से डिस्ट्रिक्ट में जाना चाहते हैं उसका यहाँ पर डिटेल डालना है, डिस्ट्रिक्ट नेम। तो यहाँ जैसे कि मैं चमोली डाल लेता हूँ। उसके बाद यहाँ अर्बन और रूरल, शहरी में जाना चाहते हैं या फिर ग्रामीण में, तो फ्रेंड्स मुझे जाना है ग्रामीण तो मैं रूरल सेलेक्ट कर लेता हूँ। यदि आप शहरी जाना चाहते हैं तो शहरी वाले टैब पर आप क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ ब्लॉक नेम चेंज कर दीजिए, चेंज चूज करिए। चूज करने के बाद यहाँ पर आप ग्राम पंचायत चूज कर सकते हैं। ग्राम पंचायत की लिस्ट में जाकर आप ग्राम पंचायत सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप गांव सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप पूरा एड्रेस फिल कर सकते हैं। फिल करने के बाद तो फ्रेंड्स एड्रेस फिल करने के बाद आपसे पूछा जाएगा एप्लीकेंट डिटेल्स यानी आवेदक का नाम पहला है कि नेम ऑफ ट्रैवलर, नाम यानी mention only single person name. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर mention only single person name इसलिए कहा गया है यदि आप एक से ज़्यादा लोग यात्रा कर रहे हो, ट्रैवलिंग कर रहे हो, तो उस दौरान आप एक ही मेंबर का नाम यहाँ पे लिखोगे। ठीक हो गया, यहाँ पर आप एक मेंबर का नाम लिख दोगे लिख दोगे। उसके बाद यहाँ पे फादर नेम लिख देना है। तो फ्रेंड्स मैं एक एक करके यहाँ पे फिलअप कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एप्लीकेंट डिटेल भर दी है, जैसे कि नेम हो गया हर्ष कुमार। उसके बाद आपको यहाँ पर फादर नेम इंटर कर देना है महेंद्र, और एज कितनी है वो आपने यहाँ फिल कर देनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर यानी लिंग सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ईमेल आईडी डाल देनी है। यहाँ पे ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है। जी हाँ फ्रेंड्स, वैलिड मोबाइल नंबर डालना है क्योंकि इसमें एप्लीकेशन डिटेल आएगी, तो यहाँ पर आप नंबर फिल कर दीजिएगा।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर पहचान संख्या यानी गवर्नमेंट आईडी टाइप पूछा जाएगा। तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं कौन सी आईडी को आप सिलेक्ट करना चाहते हैं, या वोटर आईडी को, Aadhaar card, driving licence, passport, PAN card या फिर अदर गवर्नमेंट आईडी। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप कोई भी कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपके पास हो, तो अपने सूटेबल के अनुसार चूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ आधार कार्ड सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ पर आपको पहचान संख्या डाल देनी है यहाँ पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने डाल दिया है आधार कार्ड का नंबर। उसके बाद यहाँ पे स्टेटस इन आरोग्य सेतु ऐप, यानी आपकी आरोग्य सेतु में स्टेटस क्या है वो वहाँ से आप चूज करके यहाँ पे डाल सकते हैं। यदि ग्रीन कलर में है तो आप उस पर टिक कर दीजिए, यदि अदर कलर में है तो उस वाले टैब पर क्लिक कर दीजिए। तो गाइज एप्लीकेंट डिटेल भरने के बाद आपको ट्रैवलिंग प्लान यानी यात्रा का विवरण भरना होगा। तो फ्रेंड्स इसमें लिखा है नंबर ऑफ को ट्रैवलर्स यानी सहयात्रियों की कुल संख्या। फ्रेंड्स यदि आप एक से ज़्यादा लोग जा रहे हैं तो उसका मेंशन यहाँ पर कर सकते हैं। इस वाले टैब पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप चूज कर सकते हैं कितने पर्सन आप जा रहे हो। जैसे कि आप फाइव पर्सन जा रहे हो तो यहाँ पर फाइव पर्सन चूज कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर एक टेबल खुल के आ जाएगी सामने, जिसमें आपको मेंशन करना है name, father name, gender, mobile number और एज, ये सब सिलेक्ट करने हैं। यहाँ पर आप लिख सकते हैं। Please mention family member detail below, तो यहाँ पर लिखा भी है तो पूरी डिटेल यहाँ पर देनी है फाइव मेंबरों की। तो फ्रेंड्स मैं एक एक करके यहाँ भर लेता हूँ, फिर आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से भरना है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप फिल कर सकते हैं सह यात्रियों का विवरणों को, जैसे कि मैंने फिल कर दिया है, इस प्रकार से आप फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जो आपने पहचान पत्र के तौर पर ऊपर सिलेक्ट करा था। तो फ्रेंड्स आप यहाँ से चूज कर सकते हैं गैलरी में जाके। गैलरी में आप पहले फ़ोटो खींच लीजिए, यदि आपके पास गैलरी में नहीं है डॉक्यूमेंट आधार कार्ड की या फिर अन्य डॉक्यूमेंटों की, वहाँ से आप डायरेक्टली ले सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ फाइल में जाएंगे, जैसे कि मैं यहाँ फिल कर देता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने आधार कार्ड की फ़ोटो कॉपी या फिर आधार कार्ड का यहाँ डॉक्यूमेंट मैंने अपलोड कर दिया है, जैसे कि दिखा दिखा रहा है। उसके बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन लिखे गए हैं कि आपने जो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन भरी है वह सब सही है, ये आपने घोषणा करनी है और सभी पर टिक कर देना है। इस प्रकार से आप इनको टिक कर दीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पर आपको दिख रहा है सबमिट, सबमिट वाले टैब पर आप क्लिक कर दीजिए यदि आपका पूरा फॉर्म भर जाता है। पूरा फॉर्म भर जाने के बाद आपको उसके बाद बैक साइड में आ जाना है। बैक साइड आने के बाद यहाँ पर आप दूसरे टैब पर देख रहे हैं पंजीकरण डाउनलोड करें, इस वाले टैब पर आपको क्लिक कर देना है दूसरे नंबर वाले टैब पर, तो डाउनलोड करें पर आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे जो आपने मोबाइल नंबर इंटर करा था उसमें एक ओटीपी आया होगा, एप्लीकेशन नंबर भी आया होगा। तो एप्लीकेशन नंबर को आपको कहाँ डालना है, एप्लीकेशन नंबर को आपको कहाँ डालना है, पहले आपको देखना है कि यहाँ पे अन्य राज्य जाने के लिए है, तो एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपने जो मोबाइल नंबर रजिस्टर करा था वो आप यहाँ पर डाल दें। उसके बाद यहाँ पर आप सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद आपका epass बन जाएगा फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से आप epass बना सकते हैं अपना।